जार्खन की राजदानी राची में अब जाम की समस्या कम हो जाएगी शुक्रवार करीब दो बजे मुख्यमंतरी हेमन सोरेन ने 12 सालों से बन रहे फ्लाई ओवर का उदगाटन किया उदगाटन की बाद हेमन सोरेन ने अपनी मर्सेडीस चलाते हुए एक्स पर अपना एक वीडियो भी पोस्ट किया इस वीडियो में उन्होंने कई अन्य मुख्य बातों पर प्रकाश डालते हुए राची की जनता को शुपका मनाय भी दी देखें आज हम लोगों ने काटा टोली का मैं आफ नय ओवर का विदिवत रूप से उधातन कर दिया है और अभी उस पर हम लोग ड्राइब भी कर रहे हैं और आज ये पब्लिक के लिए पब्लिक को समर्पित किया जा रहा है और बड़े पैमाने पे इस अगल पगल छत्रों में जो भीड जाम चौक चौराहों में लगी रहती थी वो साबिक सभी अब खत्म हो जाएंगी और एक और इससे जुड़ा हुआ कनेक्टिंग पैवर इसके साथ कनेक्ट करेगा जो में कौन से सीवे काटाटोगी के पार लोग अपना सपर बिना किसी दिगावट की कर सकते हैं बिना किमी चौक तो रहे हैं उसका भी आदास हिलाज रखा गया है और उसका एक पार्ट ल पूरी होने के सित्वी पर है बस एक रेलवे क्रॉसिंग उसमें काम होना बाकी है और यह मेरज पूल को बने शुरू हुए हमको लगता है थाई साल के लगभग ही हुआ है थाई साल में इतना बड़ा इतना पहावी पूल बग्दिया है त्यार हुआ है नेसे द्रुम से इस काम करने में सभी लोग इसके सुखुणार के लाइक है इसको सुखाम नाए देता हूँ और आज जनता के लिए यह फ्लाइवर पूरी तरीके से कुछ पूल बागवाद है बागवाद है इस फ्लाइवर के बन जाने से योगता सत्संग आश्रम बहु बजार काटा टोल जाम में कमी आएगी आपको बता दे कि शेहर का ये फ्लाइवर सिरम टोली फ्लाइवर से जल्द ही कनेक्ट हो जाएगा काटा टोली फ्लाइवर का निर्माड दो सो चौबिस करोड के लागत में हुआ है जल्द ही लालपुर और नामकुम की ओर जाने ही तु मुक ओवर से उतरने के लिए एक्जिट राम्प बनाया जाएगा वहीं लालपुर और नामकुम की ओर से बहु बजार की ओर जाने वाला वाहनों को मुक फ्लाइवर में चड़ने ही तु एंट्री राम्प की सुविधा की विवस्था भी की जाएगी आपको ये भी बता दे कि इप्रोच रै्म्प के नीचे अवस्थित बहु बजार की ओर कुल 32 दुकानों और सांति निकेतन की ओर कुल 32 दुकान है। ऐसे में 65 दुकानों का निर्माद होगा। वहीं पर्यावरन को दृष्टी कोन में रखते हुए फ्लाइ ओवर के नीचे अवस्थित मीडियम में रेन वाटर हार्विस्टिंग की सुविधा के साथ साथ हरे भरे घास एबं फ्लाइ ओवर के मीडियन में पौधु भी लगाये जाएंगे आज के लिए इतना ही आप बने रहे हमारे साथ जुहार लाइव